अब हम बात करेंगे कि हमारा इस छे माँ के कूर्स के अंदर पॉर्टफोलियो बिल्ड करने का प्लैन क्या है? यानि कि what we are going to do in next six months and how it can actually help you to build your portfolio. छे माँ के अंदर हम क्या क्या करने वाले हैं? तो इस लेक्शर के अंदर जो प्लैन्स में आपको बताने वाला हूँ, you have to work on that. और आपने दिल की अतागराईयों के साथ उस पे काम करना है. और अतागराईयों ये होती हैं कि passion के साथ. अब अगर आपके पास passion नहीं है न, believe me, आप इससे आगे नहीं चल पाएंगे. तो portfolio जो है, वो कैसे बनता है, किस तरीके से बनता है, इस पुरे 6 मा के course के अंदर आपको बताया जाएगा. पहला गाम मैं ये आपको बताऊंगा, कि आप जब एक portfolio बिल्ड कर रहे हैं, तो आपने GitHub की repository पे कैसे बिल्ड करना है. दूसरा ये बताऊंगा, कि आपने वो ही portfolio केगल पे कैसे डालना है, तीसरा ये बताऊंगा, कि आपने वो ही portfolio अगर किसी static website पे डालना है, तो वो कैसे डाल सकते हैं, चोथा ये बताऊंगा, कि आपने social media handling कैसे करनी है, कि जब भी कोई recruiter आपको recruit करने आए, तो उसको असान और फिर मैं आपको ये भी बताऊंगा कि WordPress की वेबसाइट कैसे बनाई जाती है आपको Django और Flask पे भी सिखाया जाएगा and then we are going to do many things but step by step ऐसा नहीं होगा कि आपका पोर्टफोलियो पहले दिनी हो गया believe me projects आप मेरे साथ करते जाएँ आपको कोई extra project करने की जरूरत नहीं है छे माँ में आपका पोर्टफोलियो बिल्ड हो जाएगा और उस पोर्टफोलियो को आप शोकास कर सकते हैं कहीं पे भी शो कर सकते हैं not शोकास बलके जो भी है आप दिखा सकते हैं और आपको recruiter जो हैं फिर वो दूर दूर से देखके आपकी जो पोर्टफोलियो आपको comments करेंगे और आपको recruit करने की कोशिश में लग जाएंगे अब हम जो अगला काम करने वाले हैं I'm going to highlight few points जो पोर्टफोलियो के लिए बहुत जरूरी हैं और उस पे हम काम करते हैं and then we will see के पोर्टफोलियो को बनाते वकत हमने किस तरीके से आगे बढ़ना है ठीक है जी अब यहां पर मैं अगेन आपको कहूंगा कि आप अपने पास जो आपकी notebook है वो अपने पास रखें क्यूंकि अब हम notebook के ओपर काम करने वाले हैं let me do it now यह मेरी notebook आपके सामने नजर आ रही है आपको and then I'm going to write के आज हमने क्या काम करना है और सबसे पहला काम LinkedIn को किस तरीके से improve किया जाएगा ठीक है so यहां पर आपके सामने यह screen आपको नजर आ रही है इसके ऊपर सबसे पहला काम हम करेंगे port folio और अब आपको बताने लगाँ कि कैसे कैसे बनता है सबसे पहले आप एक website बनाएंगे अपनी जिसको आप portfolio कहते है website पर सबसे पहला home page होता है जिसे landing page कहते है ठीक है और दूसरा आपका होगा इसी तरीके से about का page वहीं पर क्या आप कौन है क्या है फिर तीसरा आपका page होता है contact us का कि मुझसे मेरे साथ रापता करें चोथा आपका page होना चाहिए प्रोजेक्स का जिसमें सारे के सारे प्रोजेक्स हो और हर प्रोजेक्स सेपरेटली एक नई menu को open करें ये website के उपर आपका portfolio कुछ इस तरीके से हो सकता है दूसरा तरीका कार जो portfolio का होता है that can be a github repository github repository github repository मतलब क्या जैसे आपको पता है कि मैंने github का link दिया हुए अपने नीचे description के अंदर आप github के website पे जाएंगे github.com वहाँ पे जाने के बाद आप अपनी ID बनाएंगे ID बनाने के बाद उस ID का जो profile page होता है उसके उपर आप अपना portfolio develop कर सकते हैं but this is not really common कम लोग ऐसे काम करते हैं but you can do it और profile page के उपर आप सारा कुछ highlight कर सकते हैं अपना नाम बता सकते हैं qualification बता सकते हैं यहीं पर आप बता सकते हैं अपने projects और हर project को numbering दे के आप highlight कर सकते हैं और हर project की separate repository होनी चाहिए ठीक है उनका link आप ने दे देना है फिर इस तरीके से जब projects highlight होगे तो बाकि जो ingredients मैंने पहले lecture में आपको बताए है इससे पहले वो सारे के सारे ingredients आपने add करने है ठीक है इससे आपका portfolio बहुत strong हो जाएगा और जब आप इस तरीके से कोई बनाएंगे अपनी profile तो वो ज्यादा अच्छी हो जाएगी profile page के उपर ही रखने से एक काम आप और कर सकते हैं आप एक readme file बनाए readme.md यानि के markdown की एक file बनाए और इस file के अंदर अपने सारे के सारा portfolio लिखने ठीक है जो जो भी है name हो गया जो भी मैंने landing page जो आपको बताया था वो सारा लिखने के बाद ये readme markdown एक github की repository के अंदर upload कर दे ठीक है इसको upload कर दे तो क्या होगा वो जो repository होगी वो basically आपका portfolio के तोर पे काम कर लेगी उसमें सारी information होगी और usually लोग ऐसा भी करते हैं सबसे सस्ता और free वाला तरीका है ये जो github वाला है ये दोनों तरीके जो मैंने बताया है ये totally free है अब आपकी markdown में कितनी command है markdown language को सीखने में जो मैंने 72 minutes वाली video भी आपको दी थी आप उसकी base पे ये पूरा project portfolio अपना develop कर सकते हैं ठीक है तो यहीं पे अगर आप तीसरा तरीका अपनाना चाहें that is using web app development web apps यानि के एक online free platform है जिसका नाम है streamlet जो हम इंशाला आगे भी पढ़ने वाले हैं आप streamlet web app के थूरू अपना portfolio शोग कर दें ठीक है web app के थूरू और जब आपको streamlet मैं सिखाऊंगा उस web app के थूरू आप इसको बना देंगे और इसको free में streamlet cloud के उपर आप upload कर सकते हैं ठीक है और यह totally free होगा it doesn't cost anything तो यह भी free वाला तरीका हो गया free ठीक है फिर आप जो मैंने आपको बताया था domain hosting यहां पे खर्चा पड़ता है website के अंदर domain और hosting का तो यह आपको देने पड़ते है and you have to maintain your portfolio लेकिन website का एक फाइदा यह होता है आप इसे earning भी कर सकते हैं writing blogs तो it's up to you अगर आप इस पे काम करना चाहते हैं website होगी github repository होगी web page होगा and then अक्सर उकार जो recruiters आजकल काम करते है वो github पे आप अपनी बना लें पुरा project portfolio but use यहां पे आप क्या था हाँ linked in linked in linked in पे जाएं अपनी profile बनाएं वहाँ पे login करके profile के उपर about me का section जो होगा उसी के अंदर आप सब कुछ अपना about me लिख सकते हैं contact के लिए भी वहाँ पे अपना email दे सकते हैं और अपने portfolio का link भी वहीं पे दे सकते हैं जब आप portfolio को link और बाके चीज़े दे देंगे तो linked in profile आपकी enough होगी कि जिसने भी portfolio देखना है वह इस पे click करेगा and it will redirect towards our github page या कोई भी आपका portfolio है तो ये social media का use होता है आपकी profiles को आगे लेके जाने के लिए अब linked in के उपर आज से हमने काम करना है तो linked in की profile को किस तरीके से improve किया जाता है उस पे proper way में हम देखेंगे बात करेंगे और हम देखेंगे के linked in के profile improve करने के तरीके कार कौन कौन से है अच्छा एक जो चीज सबसे ज्यादा important है जो fifth number पे आती है that is कि portfolio बनाने के लिए आप free domains का भी हिस्साहरा ले सकते है free domains and websites अक्सर अकात आप canva का जो software है उसके थुरू अपना website बना के उसे आप host कर सकते हैं ठीक है canva के थुरू तो canva के उपर भी आप जा के बना सकते हैं sometimes it's free sometimes it costs लेकिन आपको उसको चलता रखना होता है कहीं पर so please explore canva websites इसके इलावा जो और भी websites होती है यानि के google पे जा के आप google page बना बना सकते है google pages बना सकते हैं इसी तरीके से github के ऊपर आपके पास github pages होते हैं आप उस पर अपना portfolio बना सकते हैं जो एक website की तरह होता है और static website देता है student developer pack के अंदर या teacher developer pack के अंदर d pack मैं इसे बोलूँगा उसके अंदर आपको free में काफी domains भी मिल जाती है और hosting भी मिल जाती है अगर आप उसको explore करें hosting तो आप उसको वहां पे जाके purchase कर सकते हैं और आप develop कर सकते हैं अपना portfolio देया लेकिन आपको मैंने जैसे बताया है कि github के उपर सबसे easy काम हमारा क्या होगा कि हम easily github के उपर website के उपर जाके एपना portfolio जाए वो generate कर लें अब यहां पर आपको समझ आगी होगी कि there are many ways out there आपके छोटी से assignment भी यही है आपने search out करना है कि portfolio हम किस तरीके से data science और AI की अपनी पूरे के पूरे portfolio को show कर सकते हैं to recruiters या to other people जिनको हमारे बारे में नहीं पता so you have to find out at least 10 ways मैंने 5 बता हैं इसके इलावा भी काफी तरीके का रहे हैं जो आप पे मैं छोड़ता हूँ अब आपने उन्हें search करना है और hopefully जब आप उसे search करेंगे you will know better कि आपको किस तरीके से कौन कौन सी चीज़ों का खियार रखना पड़ता है पॉर्टफोलियो बनाना बहुत जरूरी है पॉर्टफोलियो बना के आप कमा सकते हैं पॉर्टफोलियो बना के आपके chances of jobs heavy हो जाते हैं क्योंकि इतने data scientists मजूद हैं दुनिया के अंदर लेकिन तकरीबन मैं यही कहूंगा 30-40 फिसल लोगों का ही पॉर्टफो पॉर्टफोलियो नहीं बना सकते हैं इट कैन ओनली एक्ट ऐस पर फाइल तो यहां पर मैं अपना लेक्शर जा उसे स्टॉप करता हूं